जम्मू आ गए, दिल्ली आ गए, अलग अलग जगह पे आ गए।
कुछ बच्चियों की किस्मत
और अगर सरकार उनको कह रही है कि फिर से हम सेटल।
मेरी बात समझ गए क्या सबके साथ मर्डर हो जाता है? क्या सारी बहुएं जला के मार दी जाती?
अब Domestic Violence Act पता है? हाँ या ना बोल दो। डोमेस्टिक वायलेंस पता है? Domestic Violence Act पता है? डोमेस्टिक वायलेंस क्या होता है? हाँ, घरेलू हिंसा। क्या घरेलू हिंसा सिर्फ औरत के ऊपर हो सकती है? आदमी के ऊपर भी हो सकती है? ठीक है, तो अब ये तो चलो ठीक है, तुम लोगों को क्लियर है कि domestic violence can be, the victim of domestic violence can be both a male और अ फीमेल। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आया कि ये जो डोमेस्टिक वायलेंस है, is it related to a religion in particular? क्या सिर्फ एक धर्म के इंसान हैं जो एक दूसरे के ऊपर ज्यादती करते हैं? तो नहीं है। तो क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट के सामने ये था कि डोमेस्टिक वायलेंस में क्या होता है, आपके पास में पांच या छह तरीके के ऑर्डर्स हैं जो Domestic Violence Act में आते हैं। क्या है वो ऑर्डर्स? प्रोटेक्शन के ऑर्डर, ठीक है, कि आप अपने हस्बैंड से या अपनी वाइफ से प्रोटेक्शन ले सकते हो कि वो आपकी टेरिटरी में एंटर नहीं करेंगे, आपके मनी की तरफ से, इमोशनल, हर तरीके से आप प्रोटेक्शन ऑर्डर ले सकते हो। आप रेजिडेंस के ऑर्डर ले सकते हो कि आपका एक हक है ना, आपके हस्बैंड की या आपकी वाइफ की प्रॉपर्टी में एक हक है आपका, अब उस प्रॉपर्टी में आप हक से रह सकते हो इस चीज का। तीसरा ऑर्डर होता है कि आपको कस्टडी मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए किसी भी बच्चे की, ठीक है। उसके अलावा ऑर्डर्स कुछ इस तरीके के होते हैं कि आपने अगर सेपरेटली रहना है कहीं पर, कि ठीक है भाई आपको पता है कि आपका हस्बैंड आपको नहीं मारता बट आपके इन लॉज जो हैं वो बहुत टॉर्चरस हैं आपको लेके, तो आप अलग से रहने का ऑर्डर रख सकते हो। उसके अलावा मॉनेटरी रिलीफ का ऑर्डर आपको मिल सकता है, ठीक है, कि मनी जो है वो इतने इतने टाइम तक, जब तक ये डोमेस्टिक वायलेंस की प्रोसीडिंग चल रही है तब तक के लिए इतने इतने पैसे आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ आपको देती रहेगी। अब ये कुछ टाइप के ऑर्डर्स हैं जो कौन पास करता है? कोर्ट पास करता है, ठीक है, अपने आप से नहीं मिलते, कोर्ट पास करता है। और उसके अलावा पुलिस प्रोटेक्शन मिलती है, ठीक है, पुलिस प्रोटेक्ट करती है उस हस्बैंड को या उस वाइफ को जिसके साथ डोमेस्टिक वायलेंस हुआ। अब क्वेश्चन ये आया कि क्या Domestic Violence Act में कोई हिंदू ही जा सकता है या फिर ये Domestic Violence Act सेक्युलर है? तो इस चीज पर अब यहाँ पर फिर से एक मुस्लिम वुमन थी जिसके साथ में इसके इन लॉज जो हैं वो ज्यादती कर रहे थे और डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा था, और ये जाती है Domestic Violence Act में अपने लिए प्रोटेक्शन मांगने। तो इससे ये बोला जाता है कि क्या ये जो डोमेस्टिक वायलेंस, मतलब अब ये क्वेश्चन सामने आता है क्या डोमेस्टिक वायलेंस में जो आप प्रोटेक्शन मांग रहे हो, क्या ये प्रोटेक्शन मुस्लिम वुमन के लिए एंटाइटल्ड है, क्या मुस्लिम वुमन को मिलनी चाहिए? तो कोर्ट ने बोला यस, Domestic Violence Act जो है ये सेक्युलर है और इसमें आप कोई भी धर्म के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते कि आप इस धर्म के हैं इसलिए आप डोमेस्टिक वायलेंस में नहीं आ सकते।
दूसरी चीज, वही मेंटेनेंस की बात जो हम कर रहे थे, ये मेंटेनेंस जो है ना, ये Domestic Violence Act में भी मिलती है। आपने दो एक्ट्स ऑलरेडी पढ़े हैं मेंटेनेंस के लिए। एक आपने पढ़ा होगा कि अगर रिलीजन है तो हिंदू या मुस्लिम मैरिज एक्ट में आपने, मुस्लिम लॉ में और हिंदू लॉ में दोनों में आपने पढ़ा है मेंटेनेंस के बारे में। इसके अलावा अभी मैंने आपको बताया सेक्शन 125 सीआरपीसी में भी मेंटेनेंस के बारे में दिया हुआ है, है ना। तीसरा डीवी एक्ट, Domestic Violence का एक्ट है, डीवी एक्ट 2005 में भी आपको मेंटेनेंस मिल सकती है। अच्छा, ये ना एंड है, ठीक है, प्लस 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 है, मतलब ऐसा भी हो सकता है कि आप अपने पर्सनल लॉ में भी ले लो मेंटेनेंस, फिर उसके बाद सीआरपीसी में भी ले लो और डीवी एक्ट में भी ले लो। मतलब अगर एक इंसान को मिल रही है कि सपोज केस ऐसा हुआ कि हस्बैंड वाइफ के बीच में लड़ाई होती है, हस्बैंड वाइफ को मारता है, ठीक है, और इस मारने की वजह से क्या होता है, क्रुएलिटी का, याद है क्रुएल्टी का एक प्रोविजन आईपीसी में पढ़ा था आपने। आईपीसी की प्रोसीडिंग चलती है हस्बैंड के खिलाफ में, साथ में ही डाइवोर्स में भी आपने क्रुएलिटी एक ग्राउंड पढ़ा है, है ना, पढ़ा है ना। तो डाइवोर्स ले लेती है अपने पर्सनल लॉ में, क्रुएलिटी के बेसिस पर आईपीसी की प्रोसीडिंग चल रही है, और अब आप सीआरपीसी में जाते हो, बोलते हो मेंटेनेंस दो, और क्योंकि घरेलू हिंसा भी हुई है तो डीवी एक्ट में भी मेंटेनेंस दो। तो एक दो तीन, तीन तरीके की मेंटेनेंस साथ साथ में वुमन को मिल सकती है। सेम आदमी के लिए भी होता है, क्यों? क्योंकि आदमी को मेंटेनेंस यहाँ मिल सकती है, सीआरपीसी में नहीं मिल सकती मेंटेनेंस आदमी को, बट डीवी एक्ट में भी मिल सकती है आदमी को मेंटेनेंस, ठीक है। तो अगर वही सेम हस्बैंड अगर पीड़ित है तो उसको भी मेंटेनेंस दो जगह मिल सकती है, एक अपने पर्सनल लॉ में और एक जो है वो डीवी एक्ट में मिल सकती है उसको मेंटेनेंस, ठीक है। तो ये दो चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। पहला कि एक्ट जो है डोमेस्टिक वायलेंस का, जब हम प्रैक्टिस करते हैं ना तो हम कहते हैं ये कंबाइंड पैकेज है जो हम हर वुमन को देते हैं। यूजुअली औरतें एक्सरसाइज करती हैं ये राइट्स कि आपके पास में कंबाइंड पैकेज है कि अगर आपके साथ कुछ भी ऐसा केस हुआ तो हम डीवी का केस, सीआरपीसी का केस और आपका पर्सनल लॉ का केस तीनों साथ चलाएँगे और आपको तीनों में मेंटेनेंस दिलाएँगे, ठीक है। तो आदमी एक दो तीन तीन जगह से मरता है, ठीक है, okay.
Subscribe for more content.